दोस्तों, क्या आपके भी WhatsApp में कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम आ रहा है? जब आप अपना WhatsApp लॉगिन करने जाते हैं तो आपके सामने आ जाता है कनेक्टिंग और आपका जो WhatsApp account है वो आपका नहीं बन रहा है और आपके सामने यही प्रॉब्लम आता रहता है। आप WhatsApp यूज करते हो या आप जीबी WhatsApp यूज करते हो, कोई भी आपका WhatsApp हो, लेकिन अगर आपके पास ये वाला प्रॉब्लम आ रहा है connecting problem, तो इसे आप आसानी से सही कर सकते हैं और फिर आपको ये प्रॉब्लम दिखाई नहीं देगा। जैसा हम आपको दिखा दें, हम यहाँ से बैक आते हैं और ये मैंने अपने जीबी WhatsApp के अंदर अभी-अभी अपना अकाउंट लॉगिन किया है और हमारा अकाउंट लॉगिन हो गया है और वहीं पर हमारे पास ये प्रॉब्लम आ रहा था तो मैंने इसे सही कर लिया है। अगर आप WhatsApp चलाते हैं तो आपके WhatsApp में अगर आपको आ रहा है तो आप उसे भी सही कर सकते हैं। बस वीडियो आपको ध्यान से देखना होगा। तो सबसे पहले क्या करना होगा, अगर आप WhatsApp चलाते हैं तो आपको अपने प्ले स्टोर पर जाना होगा। यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना होगा WhatsApp और आपके सामने ये वाला पेज निकल कर आ जाएगा और अब इस पर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पर देखना होगा आपको अपडेट अगर मिला है तो अपने WhatsApp को आप लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लीजिए, फिर आप बैक आ जाइए। और इसी तरीके से अगर आप कोई मोड एपीके यूज करते हैं जैसे जीबी WhatsApp, एफएम WhatsApp, तो अगर आप इनका यूज करते हैं तो इनका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा अपडेट करने का, तो उस पर क्लिक करके आप इन्हें भी लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लीजिए। तो पहला तरीका यह है कि आपको अपने WhatsApp को अपडेट करना होगा। अपडेट करने के बाद भी अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में फिर आपको अपने मोबाइल फ़ोन में जाना होगा और यहाँ से आपको एरोप्लेन मोड को चालू करना होगा। कभी-कभी आपका इंटरनेट अच्छे से काम नहीं करता है जिसकी वजह से आपके पास ये प्रॉब्लम आता रहता है। तो अपना इंटरनेट आप यहाँ से एक बार रेफ्रेश कर लीजिए एरोप्लेन मोड को लगाकर और फिर आप उसे बंद कर दीजिए। अब आप यहाँ से बैक आ जाइए। बैक आने के बाद आप अपने WhatsApp को ओपन करिए और चेक करिए अब आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर आपका अभी भी फिक्स ना हो तो आपको अपने WhatsApp पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर मिलेगा अनइंस्टॉल बटन। अब आप इस पर क्लिक कर दें। एक बार अपने WhatsApp को आपको अनइंस्टॉल कर देना होगा। और इसी तरीके से अगर आप कोई मोड एपीके यूज करते हैं तो आपको इस पर लॉन्ग प्रेस करना होगा। यहाँ पर मिलेगा आई बटन, अब आप इस पर क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज, अब आप इस पर क्लिक कर दें और यहाँ पर मिलेगा क्लियर डेटा, क्लियर चेस, अब आप इस पर क्लिक कर दें और ओके कर दें। इतना काम करने के बाद यहाँ से आप बैक आ जाइए। बैक आने के बाद अब आपका जो WhatsApp डेटा हो यानी कि WhatsApp होगा वो आपका चलना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे हम यहाँ पर क्या करेंगे, फिर से अपने WhatsApp को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे और हम यहाँ पर एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। मोबाइल नंबर को हम फिलअप करेंगे और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखेंगे connecting problem आ रहा है, लेकिन हमारे पास ये सॉल्व हो जाएगा जैसा कि देख सकते हैं। हम ओके करेंगे। ओके करने के बाद हमारा जो मोबाइल नंबर होगा वो WhatsApp के अंदर लॉगिन हो जाएगा, तो हम यहाँ अलाउ कर देंगे। अलाउ करने के बाद हमारे पास एक कॉल आ जाएगा और हमारा WhatsApp वेरिफिकेशन हो जाएगा और हमारा फिर WhatsApp चलना स्टार्ट हो जाएगा। जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो हमारा WhatsApp है वो यहाँ पर चलना स्टार्ट हो चुका है। WhatsApp पर क्लिक करेंगे, अपना टू स्टेप वेरिफिकेशन लगाते हैं। इस तरीके से अपना टू स्टेप वेरिफिकेशन डालेंगे और हमारा अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा और हमारे सामने इस तरीके से पेज आएगा। नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे और हमारा WhatsApp चलना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम दिखाई नहीं देगा और आपका जो WhatsApp है वो आपका चलना स्टार्ट हो जाएगा। फिर आप आसानी से अपनी इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं और आपका WhatsApp सही हो जाएगा। तो मैं आशा करता हूं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपने ध्यान से देखा होगा, वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।